स्वागत है रमा टेक्निकल कंप्यूटर इंस्टीट्यूट पर। दोस्तों, हम आप लोग को ट्रिपल सी का जो पर मंथ एग्ज़ाम हो रहा है उसमें पूछा जा रहा है जो क्वेश्चन, उसको हम डिस्कशन करने वाले हैं। ठीक है, तो आज हमारा पार्ट वन है। ठीक है, आप देख सकते हैं पार्ट वन है, उसके बाद आप शुरू से स्टार्ट करेंगे और part one, part two, part three चलता रहेगा। ठीक है, और आप लोग वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करते रहिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आया है आपका, देखिएगा इसमें पहला क्वेश्चन दिया है, लिब्रे ऑफिस में अधिकतम कॉलम व रो कितने हो होते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका है और इसमें ऑप्शन है एक हज़ार चौबीस और दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर पहला ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन है ए एम जे दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, तीसरा ऑप्शन है ए प्लस बी दोनों, और चौथा ऑप्शन है दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। तो इसमें बताइएगा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। लिब्रे ऑफिस में जैसे अधिकतम कॉलम और रो होते हैं, ठीक है, जैसे ऐसे करके देखते हैं तो ये होता है कॉलम और इधर से आता है तो वो होता है रो। ठीक है, ये होते हैं कॉलम और ये होता है रो। तो कॉलम और रो में देखेंगे तो इसमें पूछता है कि जो कॉलम है, कॉलम की अधिकतम कितना है और रो अधिकतम कितना होगा। ठीक है, तो हम यहाँ पर देख देखेंगे दस एक हज़ार चौबीस भी होता है और उसके बाद ए एम जे भी होता है। तो ये हो गया आपका कॉलम का, और रो का हो गया दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा क्योंकि इसमें दोनों ऑप्शन इंक्लूड है। ठीक है, तो आप अगला क्वेश्चन देखिए, समझ में आ गया होगा। अब अगला क्वेश्चन दिया आपका, लिब्रे ऑफिस कैल्क में सेल फॉर्मेट करने की शॉर्टकट की क्या है। मतलब सेल को जैसे क्या होता है कि सेल को सजाना होता है, तो सजाने की शॉर्टकट की क्या दिया है, तो इसमें आपका ऑप्शन दिया है, देख सकते हैं, पहला ऑप्शन है कंट्रोल शिफ्ट एक, दूसरा ऑप्शन है कंट्रोल वन, तीसरा ऑप्शन है कंट्रोल शिफ्ट यस, अगला ऑप्शन है कंट्रोल यस। तो इसमें बताएंगे कौन सा सही हो जाएगा। तो इसमें अब यहाँ पर दिया है कि सेल जो होता है, ऐसे करके अभी आप लोग को बताए थे, जो ऊपर से ऐसे आता है इसे बोलते हैं कॉलम, और इधर से जाता है रो। ठीक है, ये हो रो, और ये जो बीच का भाग है, ये वाला बीच का भाग, इसे बोलते हैं हम सेल। क्या बोलते हैं? सेल बोलते हैं। ठीक है, ये बीच का जो भाग है इसे बोलते हैं सेल। ठीक है, तो बीच में जो सेल है, सेल की मतलब पूछा है शॉर्टकट की क्या होता है, तो यहाँ पर दिया है सेल में मतलब जो सजावट करना होता है, चाहे कुछ भी करना हो गया, यहाँ से एक शॉर्टकट की आता है, वहाँ से करेंगे तो हो जाएगा। तो ध्यान देंगे तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है, कंट्रोल प्लस वन होता है। ठीक है, कंट्रोल प्लस वन। और आपसे पूछे सेव की शॉर्टकट की, तो कंट्रोल के साथ एस होता है। ठीक है, सेव, ठीक है, सेव, सेव की शॉर्टकट की पूछे तो ये होता है कंट्रोल एस, लेकिन सेव एज की पूछे तो हो जाता है, देखिए सेव एस, ठीक है, सेव एस, सेव एस की शॉर्टकट की पूछे तो कंट्रोल और शिफ्ट, उसके बाद हो जाता है आपका कंट्रोल शिफ्ट और एस हो जाता है, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया है सबसे पहला सर्च इंजन कौन सा है, जैसे कि गूगल, याहू, आर्ची और फेसबुक ऑप्शन दिए हैं, आप इसमें से बताएंगे सबसे पहला कौन सा सर्च इंजन हो सकता है। तो इसमें देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा, बताएंगे आप लोग। तो इसमें देखेंगे सबसे बड़ा पूछे तो सबसे बड़ा, सबसे बड़ा जब पूछेगा तो सबसे बड़ा जो होता है, सबसे बड़ा आप लोग आपका गूगल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन पहला पूछा है तो पहला जो होता है वो आपका आर्ची होता है, ठीक है। एक मिनट रुक जाएगा, इसमें सबसे पहला हो जाता है आपका कौन सा हो जाता है, आर्ची, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं पहला ऑप्शन आर्ची, ठीक है, मतलब ये आंसर सही हो जाएगा। उसके बाद जो यहाँ पर दिया है ऑप्शन, यहाँ पर गूगल सबसे ये ये पूछेगा तो ये सबसे बड़ा है, ठीक है। ये क्या है, सबसे क्या है, बड़ा है, सबसे बड़ा, ये सबसे बड़ा हो जाएगा, ठीक है। सबसे बड़ा पूछेगा तो ये हो जाएगा, और सबसे मतलब ये ऐसे करके पूछेगा तो ये सब हो जाएंगे, ठीक है, ध्यान देंगे। अब आगे चलिएगा, यहाँ से अगला ये समझ में आ गया होगा। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, इसमें एक और क्वेश्चन बनता है, सब पूछेगा सबसे बड़ी सोशल नेटवर्किंग साइट, ठीक है, क्या बोलेगा, सबसे बड़ी सोशल, ठीक है, सोशल नेटवर्किंग, ठीक है। सबसे जो जैसे सबसे ज़्यादा लोग सोशल नेटवर्किंग से जुड़ते हैं, यू होता है आपका क्या होता है, फेसबुक, ठीक है, ये भी ध्यान दीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक क्वेश्चन दिया है, एटीएम को सबसे पहले कौन सा बैंक शुरू किया, मतलब ये एटीएम जो होता है इसको सबसे पहले कौन सा बैंक शुरू किया गया किया होगा। तो यहाँ पर दिया है S B I, H S B C, U B I और पी एन बी। तो इसमें बताएंगे कौन सा सही हो जाएगा। तो इसमें ध्यान दीजिएगा, एक क्वेश्चन जैसे यहाँ पर है ना, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, क्योंकि ये जो हो चाइना में स्टार्ट हुआ था, ठीक है, एटीएम सबसे पहले चाइना में स्टार्ट हुआ था, और जो पहला बैंक था ये मतलब स्टार्ट करने वाला एच एस बी सी, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया है आपका, ध्यान दीजिएगा, लिब्रे ऑफिस में फुल स्क्रीन की शॉर्टकट की क्या होती है, मतलब क्या है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे, कंट्रोल शिफ्ट सी, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट सी होता है, लिब्रे ऑफिस का पूछ रहा है, control one, control three, control two और कंट्रोल शिफ्ट जे, ठीक है, ये आपका ऑप्शन है। अब यहाँ पर देखेंगे इसको, मतलब आपका हम बता दे रहे हैं आंसर कौन सा हो जाएगा, कंट्रोल शिफ्ट जे होता है। अब यहाँ पर देखेंगे याद करने में बहुत दिक्कत होता है, तो आप क्या करिएगा ना, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसको याद करने में बहुत दिक्कत होता है ना, तो कुछ करना नहीं है, बस आपको ध्यान दीजिएगा, कंट्रोल शिफ्ट तो लमसम सब में लगता है, दिक्कत कहाँ से होता है, इसको कंट्रोल या ये लिखा है फुल स्क्रीन, इसको काउंट करिए तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस, दस पे नम, दस टोटल हो जाएंगे फुल स्क्रीन तक गिनेंगे तो दस पे हिंदी में, इंग्लिश में क्या आता है आपका जे आता है, तो कंट्रोल शिफ्ट जे हो जाएगा आपका, क्या होता है फुल स्क्रीन। अब रही बात इन सब की, तो यहाँ पर ध्यान देंगे कंट्रोल वन जो होता है, control one, control two, control three, ये आपका हेडिंग का होता है। किसका होता है, हेडिंग। हेडिंग जो होता है, राइटर जब पढ़ेंगे तो राइटर में हेडिंग के बारे में पूछता है, तो हेडिंग जब जब बात आती है तो हेडिंग में, हेडिंग के लिए यही होता है, ठीक है। क्या होता है हेडिंग का, हेडिंग वाला आपका ये ऑप्शन जो अभी बताया है ना, क-, अ, पूछेगा हेडिंग वन का तो कंट्रोल वन, हेडिंग टू का तो कंट्रोल टू, हेडिंग थ्री का तो कंट्रोल थ्री, ये ऑप्शन है, ठीक है। तो ये आपका सही हो जाएगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन में दिया है तीसरा, अम, छठवें नंबर का क्वेश्चन जो है, यहाँ पर दें-, देखेंगे कि बोला है लिब्रे ऑफिस, यहाँ लिपि लिखा दिया गया है, लिब्रे ऑफिस राइटर में पेज मार्जिन कितना होता है। जैसे क्या होता है कि कोई भी, जैसे आप मान लीजिए ये आपका कोई कपड़ा है, ठीक है, तो हम मान लीजिए चाहते हैं कि जैसे देखते हैं कपड़ा वपड़ा क्या होता है, साइड से लोग छोड़ देते हैं काटने के लिए, मतलब काट लेते हैं, एडवांस छोड़ देते हैं ऐसे करके। तो उसी तरह जहाँ से हम लिखना स्टार्ट करते हैं तो ये पीछे छोड़ते हैं ना पॉइंट डालने के लिए एक दो तीन चार, तो यहाँ जो लिखते हैं तो इसे बोलते हैं मार्जिन। ऊपर का मार्जिन हो गया, नीचे का मार्जिन, ऐसे मार्जिन छोड़ते हैं ना, जो छोड़ते हैं उसे बोलते हैं मार्जिन। तो बोल रहा है कि राइटर में पेज मार्जिन कितना होता है। शुरू शुरू में जैसे स्टार्ट करते हैं तो पेज मार्जिन बताता है, तो पेज मार्जिन जितना आपका होता है वो होता है आपका एक होता है, ठीक है। तो राइटर का आपका पेज मार्जिन कितना होता है, एक, ठीक है। अब अगला देखेंगे क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दिया है आपका, जावा प्रोग्रामिंग किस स्तर की भाषा है। जैसे जावा एक लैंग्वेज होती है, वो प्रोग्राम होता है, तो प्रोग्राम को ऑपरेट करने के लिए मतलब भाषाएं लगाई जाती है, तो ये पता किस स्तर की भाषा है, कोई बताएगा? तो इसमें देखेंगे क्या है, ये उच्च स्तर की भाषा है। किस स्तर की, उच्च स्तर की, ठीक है। जावा हो गया, ठीक है, उसके बाद अनेक प्रकार की लैंग्वेज होती हैं। यहाँ पर ध्यान देंगे, अगला दिया है आपका, पहली बार किस बैंक द्वारा क्रेडिट कार्ड शुरू किया गया। सबसे पहले कौन सा बैंक जो था वो सबसे पहले अपना क्रेडिट कार्ड मतलब शुरू किया था। तो देखेंगे क्रेडिट कार्ड जो होता है, क्रेडिट कार्ड सबसे पहले कौन सा बैंक शुरू किया था, तो यहाँ पर सी बी, एक मिनट रुक जाएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो है C B I, central bank of India, ठीक है, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। ये सबसे पहले बैंक स्टार्ट किया था, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में जाएंगे, अब ध्यान देंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा क्या है कि डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन इसमें ज़्यादा देखेंगे अभी, इसमें देखिए क्या क्या कैसे आ रहा है। जैसे यहाँ पर दिया है ईमेल किससे संबंधित नहीं है, ध्यान देंगे यहाँ पर दिया है नहीं है, ठीक है। तो नहीं में क्या है, यहाँ पर बोला है user name at the rate D N S protocol, तो इसमें बताएंगे कौन सा सही हो जाएगा।
तो ध्यान दीजिएगा इसमें जो होता है आप ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देखेंगे कि मान लीजिए हम किसी का ईमेल आईडी बनाते हैं, जैसे लिखेंगे R A M A Rama at the rate, ठीक है, अब यहाँ लिख रहे हैं जी मेल, ठीक है, डॉट, इसको एक मिनट रुक जाएगा, यहाँ पर फिर से लिख दे रहे हैं। यहाँ पर ध्यान दी, ध्यान दीजिएगा क्या होता है ना कि इसको हम कभी कैप, जैसे इसको हम ना क्या है कि कैपिटल नहीं लिखना होता है, इसको लिखना होता है हमेशा स्मॉल। तो जैसे कि इसमें हम लिख दे रहे हैं आ, किसी के नाम से बना दे रहे हैं, जैसे कि लिख दे रहे हैं कि राहुल, राहुल हो गया, राहुल। ये इसमें मिस्टेक हो जा रहा है इसमें, मैं देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जैसे हम बोल रहे हैं ये मान लीजिए राहुल लिख दें, और फिर यहाँ लगा एट द रेट, फिर यहाँ लिख दिए एट द रेट लगाने के बाद हो गया आपका जीमेल, जीमेल डॉट कॉम हो गया ना, ये जीमेल डॉट कॉम हो जाएगा। तो जी जो जीमेल डॉट कॉम हो जाता है, यहाँ जो होता है इसे बोलते हैं D N S, domain name system. और ये होता है आपका पहला जो होता है, ये जो नाम है राहुल का, ये हो जाएगा आपका यूज़र नेम, ठीक है। अब इन दोनों को अलग करने का पूछता है तो पूछता है ईमेल आईडी को दो भागों में बांटने का काम कौन करता है, तो एट द रेट काम करता है, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे, बोला है कि दस नंबर क्वेश्चन है, N E F T R T G S कार्य की मतलब कार्य करने का समय क्या क्या मतलब कब तक रहता है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे, बोला है कि चौबीस गुणे सात मतलब मतलब होता है ना, सात क्या होता है आपका सप्ताह होता है चौबीस घंटे का। तो यहाँ पर पूछा है ट्रू एंड फॉल्स, तो यहाँ पर ट्रू फॉल्स में ध्यान देंगे, ट्रू में यहाँ पर ट्रू वाला ही सही हो जाएगा, ठीक है। ट्रू वाले में ही ट्रू, क्योंकि ट्रू जो ट्रू वाला होता है ये दोनों मतलब एनी टाइम काम करता है, आर टी जी एस और N N E F T, ठीक है। आर टी जी एस का फुल फॉर्म होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट और एन ई एफ टी होता है नेट इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, ठीक है, ये हो जाता है। तो आज के बस इतना ही, क्योंकि आगे भी पर डे दस क्वेश्चन रहता है, दस क्वेश्चन आपका रिवीजन रहेगा, ठीक है।